तो दोस्तो ये स्टोरी है उफ्लिक्स ये गंदीबार टू वेब सीरीज की जिसमें पाच करेक्टर है चुनिया, गुडिया, रामू, पेलू और छुटन चुनिया गाव की छमया लड़की रहती है जो हमेशा ठुकाई के लिए लौण्डे तलाचती रहती है गुडिया चुनिया की छोटी बहन होती है जिसने अभी तक ठुकाई नहीं की होती है उसको ठुकाई से डर लगता है और रामू गाव का रोमियो रहता है जो ठुकाई मे पर अटक जाती है या वो पेल नहीं पाता और वो रामू का भी खास दोस्त होता है आखिर में एक कैरेक्टर होता है चुटन जो पान की टपरी चलाता है पेलू और रामू अक्सर उसकी पान की टपरी में सिगरेट पीने जाते रहते हैं और चुटन को गाव की सबी वाली खबर पता रहती है और कौन किसकी ठोक रहा है कौन किसकी ले रहा है ये सब छुटन को पता रहता है तो कहानी शुरू होती है चुटनिया से चुटनिया पेलू के साथ पेलम पट्टी कर रही होती है पेलू का डंडा चुटनिया को पेलने से पहले ही पैंड के चैन म तो चुनिया कहती है कि तेरा दोस्त चूतिया नंबर वन है, कुछ काम का नहीं है, उसका सामन कभी नाडे में अटक जाता है, तो कभी पैंड के चैन में फस जाता है, उससे कुछ नहीं होता, उससे अच्छा तो तू कर लेता है. दूसरे दिन चुनिया की छोटी बहन गुडिया चुनिया के घर आती है और कहती है दीदी घरवालोंने मेरी शादे फिक्स कर दी है पर अभी भी मैं तयार नहीं हूँ तो चुनिया कहती है क्यों क्या हुआ तुझे तो गुडिया कहती है मुझे पेलंपटी करने से डर लगत मैंने सुना है कि बहुत दर्द होता है अगर मुझे सुहाग रात के दिन दर्द हुआ तो मैं अपने पती को गुस्से में कुछ उल्टा सीधा बोल दूंगी और मेरी शादी तूट जाएंगी। रामु और पेलु दोनों छुटन की पान की टप्री पर बैटे होते हैं। रामु सिगरेट पी रहा होता है। पेलु बैटा होता है। और छुटन रामु से कहता है क्या हुआ भाईया उस दिन चुनिया क्या कह रही थी पेलु के बारे में। तो रामु कहता है कह रही थी कि तेरा दोस्त पेलू कुछ काम का नहीं है उसका सामन खेल खेलने से पहले ही अटक जाता है कभी नाडे में फस जाता है तो कभी पैन के चेन में और छुटन और रामो दोनों हसते हैं और पेलू का मजाग बनाते हैं पेलू चिड जाता है और कहता है भोस्री वालो रुको इस बारतों में सात में और जार लेके जाओंगा ताकि मेरा तोफ नाडे में अटक भी गया तो उसे काट दूगा इस बार में खेल तो पूरा खतम करके ही निकलूगा दूसरे सिन में पेलू चुनिया के घर उसकी लेने जाता है पर चुनिया छुप जाती है और उसकी बहन गुडिया को पेलू के सामने भेज दीती है ताकि पेलू उसे पेले और गुडिया का काम हो जाए पेलू गुडिया की जवानी देखकर पागल हो जाता है और उस पर कि तू सच में बहुत बड़ा चूतिया आदमिये साले, कोई लड़की की लेने आरे लेकर आता है क्या? और पेलू कहता है मैं तो पैंट काटने के लिए आरे निकाला, तुम लोग गलस समझ रहे हो, पर वो लोग समझ नहीं पाते, और पेलू इस बार भी बिना पेले निकल जाता है, पर चुनिया गुड़िया से कहती है तू टेंशन ना ले, मेरे पास तेरे लिए एक जुगाड है, मैं एक जुगाड का बंदुबस करती हूँ, और वो रामु को कॉल करती है, रामु कहता है बोलो चुनिया रानी क्या बात है, चुनिया कहती है आज मिलो मुझसे, रामु कहता है क्यो बहुत तलब लगी है क्या, चुनिया कहती है हाँ, आज मेरी जम के ले लो, और चु फिर रामु तब्यत से दोनों को खुब पेलता है। दूसरे दिन चुटन की पान के टपरी पर पेलो जाता है। तो चुटन उसे कहता है क्या बे नल्ले वहां रामु एक साथ दो दो माल को पेल रहा है और तेरे से एक की भी ठुकाई नहीं हो पा रही है। तो जिन्दगी में कभी कुछ कर पाएगा क्या नहीं बे। बाद में रामु चुटन की टपरी पर सिगरेट मारने आता है। चुटन रामु से कहता है भाई खवर लगी है कल तुम एक साथ दो एटम को पेले और उसमें से एक तो पुरा नया पीस था। तो रामु कहता है साला तुम तो बड़ी खवर रखते हो वे। चुटन कहता है हाँ भाई हमारा तो काम ही यही है। तुम सिर्फ बताओ कि कल कैसा मज़ा आया दोनों माल पेलने में। तो रामु कहता है जन्नत बे एक लड़की उपर एक लड़की नीचे कभी तो आगे कभी तो पीछे बता ही नहीं सकता कि क्या मज़ा आया साला। दूसरे सिन में पेलू उताओला होकर चुनिया को रास्ते में रोक लेता है। और चुनिया फुल जोश में रहती है। कहती है कि क्या हुआ करना तो पेलू कहता है मेरा हो गया, मेरा पानी निकल गया। यह सुनकर चुनिया का दिमाग खराब हो जाता है। और वो वहाँ पड़े हुए कोईते से पेलू का केला जड़ से काट देती है। और पेलू कुत्ते की तरह चिलाते रहता है और स्टोरी खतम हो जाती है।